जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे 11 टू 13 जेपीएससी जो परीक्षा हुआ उसी का कटअप को लेकर के बात करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कहना था कि कटअप क्या रह सकता है एक्सपेक्टेड, इसी के आधार पर हम मेंस का तैयारी करेंगे, तो उसी को हम लेकर के यहाँ पर आए हैं। जो भी कटअप होगा वो एक्सपेक्टेड होगा, आयोग का कटअप नहीं होगा, लेकिन इसी के आसपास रहने की संभावना है। तो आपका अगर नंबर इसके अंडर में आता है तो आप मेंस के लिए लग जाएंगे, नहीं भी आता है तो अगले को तैयारी को देखते हुए आप ध्यान में रखकर और उसके बाद भी लगेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं जनरल कटअप को लेकर के, और इसके पहले कुछ बात बता देते हैं कि पहले का कटअप के तुलना में ही आसपास रहेगा, क्योंकि देखिए इस बार जो है वो दो तीन फैक्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, क्योंकि इसमें सबसे पहले ये बात रखता है कि पहले के तुलना में सेवन टू टेंथ JPSC जो हुआ था उसमें देखेंगे तो दो सौ बावन सीट था, ठीक है। तो दो सौ बावन सीट के लिए परीक्षा लिया गया था, बहुत सारा टाइम मिला, लोग बहुत अच्छा पढ़ा था, तो उसके बाद भी कटअप एक सौ छब्बीस से ऊपर रहा था, ठीक है। तो इसी को अगर हम ध्यान में रख करके बात करें तो इस बार थोड़ा सा सीट भी बहुत ज़्यादा है, मतलब कि पहले से लगभग सौ सीट ज़्यादा है। कहने का मतलब आप देखेंगे तो दो सौ नहीं तीन सौ बयालीस सीट है, ठीक है। तो इसमें लगभग सौ सीट जो है पहले से ज़्यादा है, नब्बे सीट पहले से ज़्यादा है, ठीक है। तो इसी के बेस को रखकर और उसके बाद यहाँ पे सत्रह पंद्रह दिन जो पढ़ने के लिए मिला टाइम, तो उसको ध्यान में रख करके देखा जाए तो थोड़ा सा कटअप पर इसका इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि नए लोगों को यहाँ पर दिक्कत हुआ है, पुराने लोग बहुत सारे लोग कंफ्यूज कर किए हैं, क्वेश्चन इस तरह का था, तो इसमें किसी तरह का टेंशन लेना नहीं है। लेकिन उसके बाद भी कटअप ये सोचेंगे कि बहुत कम हो जाएगा, तो ऐसा कोई बात नहीं है। देखिए जनरल कटअप जो है वो आपका एक सौ तेईस से एक सौ छब्बीस जो वो वाला कटअप था उसी के आसपास में रहेगा। इसके पहले जो एक सौ छब्बीस क्वेश्चन कटअप था वही आसपास में रहेगा। अगर आपका जनरल कैटेगरी में एक सौ तेईस से एक सौ छब्बीस के बीच में आ रहा है तो आप मेंस की तैयारी में लग सकते हैं, इससे ऊपर हैं तो बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद अगर बी सी वन और टू में अगर आप आ रहे हैं तो बी सी वन और टू का अलग अलग कटअप नहीं होता है, वो मतलब एक ही कटअप होता है, ठीक है। तो इसमें देखेंगे तो अगर आप एक सौ बीस प्लस हैं, एक सौ बीस से एक सौ चौबीस के बीच में है, तो आप आराम से कटअप लिस्ट में आ सकते हैं, तो आप इसके अकॉर्डिंग आप लग जाइएगा तैयारी में, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें थोड़ा सा एससी का, तो एससी कैटेगरी में एक सौ अठारह से एक सौ बीस तक के बीच में है और इससे ऊपर है तो वो आप लग जाइए तैयारी में मेंस के लिए, क्योंकि उसमें भी टाइम नहीं मिलने वाला है, जिस तरह से आपको पीटी में टाइम नहीं मिला है। मतलब तीन तारीख तक फॉर्म भराया था, सोच सकते हैं, और उसके बाद आपका यहाँ पे सत्रह मार्च को मतलब एग्ज़ाम ले लिया गया, तो ये सोचने वाली बात है। तो मेंस में भी कुछ इसी तरह का होने वाला है, दो महीना में आपको देखिएगा दो अढ़ाई महीना में मेंस भी ले लेगा और क्लियर चार पाँच छः महीना में पूरा कर सकता है। तो थोड़ा सा आप यहाँ पर तैयारी में लग जाइएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर एससी के बाद यहाँ एसटी का बात करें, ठीक है, तो एसटी में एक सौ सोलह से एक सौ अठारह कट ऑफ रहने वाला है। और ईबीसी का बात करें, नहीं ईडब्ल्यूएस का बात करें, ठीक है, तो इसका भी कट ऑफ लगभग जो है वो बी सी वन टू के आसपास में होता है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है। तो कुल मिलाकर 122 से 124 के बीच में अगर आप क्वेश्चन राइट किए हैं तो आप लग सकते हैं हम मेंस की तैयारी में। तो आप अगर इस तरह की कैटेगरी में आ रहे हैं, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है, इससे अगर ऊपर आपका जिनका जिनका है वो एकदम मेंस में लग जाइए आराम से। और देखिए अगर नहीं होना होना अलग बात है, क्योंकि इसके बाद भी अगर फिर आएगा तो फिर बहुत कम समय देगा आपको कुछ भी सोचने के लिए, कुछ भी समझने के लिए। तो इससे बढ़िया है कि आप थोड़ा सा अभी से सब कुछ प्रिपेयर करके रखिए जो आगे जा कर के अच्छा काम देगा, ठीक है। तो आपका ये जो हम बताए हैं ये आप अच्छे तरीक़ा से ध्यान में रखिएगा। ये आयोग का जारी किया हुआ नहीं है, वो आपको जब देगी तो आप एक बार उससे देख ही लीजिएगा। लेकिन हम जो यहाँ पर बताए हैं पिछले को ध्यान में रखकर, एग्ज़ाम का जो क्वेश्चन पेपर है उसका स्टैंडर्ड को देख देख करके और उसके अकॉर्डिंग निकालें। बहुत सारे लोगों को पूछने के बाद जो बहुत अच्छे स्टूडेंट थे मेरे आसपास में, जितने भी लगभग जो बहुत अच्छा टेस्ट में मार्क्स लाते थे, उन सबको पूछने के बाद एक एनालिसिस करने के बाद ये कट ऑफ निकाला गया है, ठीक है। तो आप इसके अकॉर्डिंग हैं तो आप एक बार इसको ध्यान में रख करके अपना तैयारी आगे बूस्ट कीजिए, ठीक है। ये चीज़ हम थोड़ा सा बताना था आप लोग के लिए, ठीक है। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग सोचिए, हम तो यही चाहेंगे कि सब अच्छे मेहनत करने वाले का रिजल्ट हो और सबका अच्छा मेंस हो, फिर आगे जा कर के फाइनल सिलेक्शन हो। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।